बच्चों, अभी हम ईवीएस पढ़ेंगे। ईवीएस का आज हमारा रिवीजन है पेज नंबर एटीन का, जो हमारा छोटे छोटे पौधे होते हैं, जैसे उस दिन हम पढ़े थे तुलसी, ट्यूलिप, ग्रास, इसे हार्ब बोला जाता है। और इन पौधों का जो स्टीम होता है वो बहुत सॉफ्ट होता है एंड ग्रीन कलर का होता है। जिसे नीचे लिखा है देखो, small plants have soft and green stem. ये जो हमारे छोटे छोटे पौधे होते हैं इनका जो स्टीम होता है वो बहुत सॉफ्ट होता है, मतलब नाजुक होता है, ग्रीन स्टीम और ग्रीन कलर दिखता है। तो बच्चों देखो, मैं यहाँ पे एक फ्लावर का प्लांट्स लाई हूँ और एक तुलसी का प्लांट्स है मेरे पास। ये तुलसी का, ये तुलसी है और ये एक फ्लावर का है। स्टीम मतलब ये जो है इसे अच्छे से देखो, ये वाला स्टीम है, देखो ग्रीन कलर दिख रहा है ये वाला, ये जो हमारा स्मॉल प्लांट्स है ये उसका स्टीम है, बहुत सॉफ्ट होता है, मतलब नाजुक होता है। ये इसको ऐसे जोर से पकड़ने से टूट जाता है, इसीलिए इसे सॉफ्ट बहुत होता है। ये स्टीम है। ये देखो तुलसी का है और एक फ्लावर का है। देखो तुलसी का स्टीम ये वाला, ये तुलसी का स्टीम है देखो बच्चों, और एक फ्लावर का है, इसे जो ये उसका स्टीम है, देखो अच्छे से ये उसका स्टीम है, इसे स्टीम बोला जाता है। Small plants have soft and green stem. देखो ग्रीन कलर भी दिख रहा है ना, ग्रीन कलर दिख रहा है। तो ये जो हमारा स्मॉल प्लांट्स होता है इसका ये वाला स्टीम है, इसे स्टीम बोला जाता है। ध्यान से देखो। और ये एक ठो तुलसी का पौधे है, देखो ये तुलसी का है, ये भी तुलसी का स्टीम ये वाला है। देखो यहाँ पे लीव्स भी है, इसका रूट्स भी है, देखो बच्चों नीचे छोटा छोटा था। और ये ये तुलसी का पौधा है, ये इसका स्टीम है। तो ये बहुत सॉफ्ट होता है। Small plants have soft and green stem. तो बच्चों आज आपको ये वाला रिवीजन करना है, टेन टाइम्स रीडिंग करना है और आपको अपने ईवीएस कॉपी में एक एक को फाइव फाइव टाइम्स लिखना है। तुलसी, ट्यूलिप, ग्रास, एक एक को फाइव फाइव टाइम्स अपने ईवीएस कॉपी में बोल बोल के लिखना है।